नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel Gardening Is My Passion का हिंदी वर्जन। दोस्तों, लोग कहते हैं कि मई में और जून में इस दो महीने में कौन कौन से सब्जी उगाई जाए। अगर विशेष करके आप बैल्कनी Gaedening करते हैं या फिर टेरेस Gaedening करते हैं, छत में आप गमलों में सब्जियां उगाते हैं या फूल उगाते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ कुछ कुछ सब्जियों को मैं रिकमेंड करता हूँ, कुछ कुछ फूलों के बीज आपको रिकमेंड करता हूँ। वैसे तो आप अप्रैल में या फिर मार्च में उगा दिए होंगे सब सब्जी या फूलों के बीज, लेकिन अभी तक अब अगर आप फूलों के या सब्जियों के बीज नहीं उगाए तो मैं आज कुछ रिकमेंड करता हूँ कि आप बहुत जल्दी अभी ये सब्जी का जो बीज है ये पाँच में रिकमेंड करता हूँ, बहुत जल्दी उग जाते हैं ये पाँच। ये ये देखिए मैं आपको पहला है कि आप नेनुआ या स्पॉन्ज गोर्ड उगा सकते हैं, ये बहुत जल्दी उग जाता है, तो आप नेनुआ या स्पॉन्ज गोर्ड जो होते हैं बहुत जल्दी होता है। दूसरा ये झींगा, ये नेनुआ की तरह तो ये रीज गोर्ड होता है, ये झींगा भी इसकी बेलें होती है, ये बेलें बहुत ही सॉफ्ट होती है, दो महीने में आपको इसमें झींगा लग जाते हैं, बहुत ही अच्छा। और तीसरा यह है कि आप खीरा लगा सकते हैं। खीरा को मैं आपको कहता हूँ कि मचान में नहीं लगा के आप स्टेकिंग कर दे, जहाँ पर भी खीरा का पौधा हो, करीब ये 35 दिन में इसमें फल आना शुरू हो जाता है और आपको दो महीना भरपूर आपको खीरा लग जाता है। और ये जो सिल्वर क्वीन वैरायटी या फिर भाई बारह पत्ता वैरायटी है, कोई भी जो है बेस्ट क्वालिटी के खीरा के पौधे के बीज लगाइए। आप बीज लगाने के तीन दिन के अंदर इसमें छोटे छोटे पौधे निकल आते हैं और 25-30 दिन में इसमें फूल आ जाते हैं और आप 40 दिन में इसका हार्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं। तो खीरा बहुत अच्छा रहता है, तो आप गमले में भी उगा सकते हैं, स्टेकिंग कर लीजिए और वहाँ पर से आप कर सकते हैं। चौथा यह है कि आप काकड़ी उगा सकते हैं। ये काकड़ी आपको अगर मिट्टी में उगाएंगे तो ये अच्छा रहेगा, गमले में उतनी अच्छी काकड़ी नहीं उगती है। वैसे लोग उगाते हैं काकड़ी भी, लेकिन काकड़ी उगाएंगे मिट्टी में यदि अगर उगाते हैं तो बहुत अच्छा है। और इस टाइम बहुत ही बेस्ट टाइम है, मई जून में आप उगा सकते हैं करेला। ये छोटा वाला करेला हमारे यहाँ उच्चे कहते हैं, ये बहुत बेहतर होता है, इसकी जो भाजी है बहुत खाते हैं लोग, बहुत ही अच्छा है ये करेला। और ये हाइब्रिड वैरायटी, हाइब्रिड वैरायटी उगाएंगे क्योंकि एक साथ आपको अगर एक करेले के पौधे में 40-50 फल एक साथ लेने हैं तो ये करेला की जो हाइब्रिड वैरायटी है ये ले सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये तो पांच वैरायटी आप लगा सकते हो, उसके साथ आप लगाइए कद्दू। कद्दू में ये गोल्डन वैरायटी बहुत अच्छी होती है, इसका जो बीज है, इसका जो फल है, ये गोल्डन वैरायटी को होते हैं, एक साथ पंद्रह बीस लगते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और अगर आप चाहते हैं एक साथ चालीस पचास कद्दू लगे, कुमड़ा लगे, तो ये ग्रीन वैरायटी है, उसका अंदर गोल्डन वैरायटी होती है, इस तरह के आप बीज लगा सकते हैं। और सबसे अच्छा होगा आप मेरे ज़मीन में मैंने उगाया है ये जो लौकी है, ये जो लंबू वाली लौकी है, ये उगाई है, एक साथ पंद्रह बीस लौकी लग रही है, आप खा खा के बोर हो जाएंगे, आपको पड़ोसियों के बांटना ही पड़ेगा। तो एक दो पौधे अगर आप गमले में उगाते हैं तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो लौकी है आप कम से कम चालीस पचास लीटर की गमले में उगाएं और उसकी जो मिट्टी का है कम से कम फिफ्टी परसेंट कॉम्पोस्ट दे और उसमें दस परसेंट और दूसरी ऑर्गेनिक मैटर और चालीस परसेंट मिट्टी डालें तो उसमें क्या होगा, आपकी जो सब्ज़ी है बहुत अच्छी उगेगी। इसके साथ आप गर्मी का टमाटर उगा सकते हैं, लेकिन टमाटर उगाने से ध्यान देना कि आप चारी में पहले इसके पौधे छोटी छोटी पौधे की सीडलिंग बना लें। उसके बाद जब एक महीना के बड़ा हो जाए, करीब तीन इंच का लंबा हो जाए, उसके बाद आप मिट्टी में या फिर गमले में ट्रांसप्लांट करें तो ये टमाटर बहुत अच्छा होता है। लेकिन टमाटर उगाने में एक बात ध्यान रखना कहीं पर शेड की सेमी शेड एरिया हो जहाँ पर धूप डायरेक्ट नहीं लगे, इस तरह की जगह में, या फिर छत में लगा रहे हैं तो इस जगह पर लगाएँ कि दो तीन घंटा डायरेक्ट धूप हो और बाद में धूप नहीं है, इसी जगह पर टमाटर बहुत अच्छा होगा गर्मी में। और इसके साथ ही आप मिर्ची लगा सकते हैं, दो तीन रकम की सूरजमुखी मिर्ची, बुलेट मिर्ची या फिर अग्नि मिर्ची। अग्नि मिर्ची भी उगाएँगे तो उसमें एक साथ सौ दो सौ मिर्चियाँ लगेगी, तो एक दो पौधा आपके घर में मिर्ची का होगा तो आपको कोई मिर्ची बाज़ार से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ आप कुछ चुलाई उगा सकते हैं या फिर हरी चुलाई उगा सकते हैं, लाल चुलाई उगा सकते हैं। धनिया की तो बात ही कुछ और है, धनिया भी आप उगा सकते हैं, पालक भी आप उगा सकते हैं। मैंने आपको वीडियो डाला था, देखा था इस गर्मी में धनिया पालक कितना अच्छा उगते हैं। लोग कहते हैं कि गर्मी में धनिया पालक नहीं उगता है, लेकिन आप उगा के एक बार देखें कितना अच्छा उगता है। लेकिन यह है कि डायरेक्ट धूप में दस बारह घंटा नहीं हो, कम से कम भी तीन चार घंटे की धूप हो, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा, तो ये बहुत अच्छा रहेगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि फूल जो है, फूलों में आप पांच फूलों को मैं बताता हूँ। ये पांच फूल बहुत अच्छा लगाए। ये बलसम उगाएँ, ये जो होता है दोपाटी कहते हैं, या बलसम, ये गुलमंदी का है, बहुत अच्छा। आप बरसात भर इसमें फूल आते रहेंगे, भर भर के फूल आएंगे। ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और आपको आपको अगस्त सितंबर तक ये फूल देंगे, या बालसम या गुलमेहंदी। इसके साथ बहुत ही हार्डी आपको अगर लगाना तो गोमफरना लगाइए। गोमफरना भी बहुत अच्छा होता है, ये बादाम फूल भी कहते हैं इसको। और इसका जो फूल है प्लास्टिक टाइप का होता है, एक बार फूल खिलने से कम से कम बीस पच्चीस दिन खिला होता है। एक एक साथ पौधे में एक सौ से दो सौ फूल खिलते हैं। तो ये बोताम फूल जो है गोमफरना, ये भी उगा सकते हैं। और तीसरा मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप सूरजमुखी उगाइए। ये मिनिएचर वैरायटी है। मिनिएचर वैरायटी के पौधा की क्या खुदी है, ये जो मिनिएचर वैरायटी है फूल करीब तीन से चार इंच डायमीटर को होता है उसमें फूल का। लेकिन क्या होता है इसमें ये फूल एक साथ चालीस पचास फूल खिलते हैं और ये फूल काफ़ी दिन टिकता है और पौधा भी करीब करीब जो है सितंबर अक्टूबर तक फूल देता रहेगा। तो मिनिएचर वैरायटी के आप लगा सकते हैं। इसके साथ आप लगाइए गिलाडिया। गिलाडिया में तीन चार पाँच वैरायटी के होते हैं, बहुत डबल वैरायटी भी में आते हैं गिलाडिया। और गैलाडिया सबसे हार्डी होता है, पैंतालीस से पचास डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर में ये गिलाडिया उगाएंगे, बहुत अच्छा रहेगा। और इसमें पानी भी कम देने की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। गिलाडिया बहुत फूल माने पौधे में जो है फूल भरे रहते हैं गिलाडिया में। और इसके साथ आप लगाइए कॉस्मोस। कॉस्मोस भी बहुत अच्छा है, एक एक साथ चालीस पचास फूल लेने के लिए। और कॉस्मोस में भी ये मिक्स वैरायटी लीजिए ताकि इसमें दस बारह कलर वैरायटी आए। फूल एक एक तीन तीन इंच का डायमीटर का फूल होता है, चालीस पचास फूल खिलते हैं कॉस्मोस में। इसको भी केयर करने की बहुत कम ज़रूरत पड़ती है, इसको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ अगर आप लगाना चाहते हैं तो भिनका लगा सकते हैं, भिनका में, लेकिन बरसात का पानी से बचाना पड़ेगा भिनका। और अगर जीनिया की तो कोई बात ही कुछ और है, जिनका जीनिया तो आप साल भर उगा सकते हैं, जीनिया भी उगा सकते हैं। और अगर आप चाहें तो मेरीगोल्ड जो है ये आप उगा सकते हैं। ये गर्मी का मेरीगोल्ड है। गर्मी के मेरीगोल्ड के एक बार पौधा तीन चार इंच का कोई सीडलिंग एरिया में बना के सीडलिंग को तीन चार इंच का बड़ा करके आप कोई भी मिट्टी में, डायरेक्ट मिट्टी में डाल दे, कोई भी बगान में, खेत में डाल दे। ये जो समर वैरायटी है, ये बहुत ही हार्डी है, बहुत ही हीट रेजिस्टेंट है। 40-45 डिग्री टेम्परेचर भी बहुत अच्छा फूल खिलता है। आपको बाज़ार में जो अभी जो पूजा के लिए जो गेंदा का फूल मिलते हैं बाज़ार में, सारा इसी वैरायटी के फूल मिलते हैं, तो ये भी आप उगा सकते हैं। इसके अलावा आप उगाए दो चीज़ आप मैं बताऊं, हरसिंगार का पौधा करीब 10-12 दिन में इसकी सीडलिंग हो जाती है। उसके बाद आप एक साल में पौधा बड़ा हो जाता है, दूसरे साल जो होंगे बहुत फूल आप उगाएंगे। और लोग अक्सर पूछते हैं कि हरसिंगार आप गमले में उगा सकते हैं, बेशक आप गमले में उगा सकते हैं, दो साल में बहुत फूल आएगा। लेकिन मिट्टी की तो बात कुछ अलग है, आप गार्डन में अगर इलाका में उगाएंगे तो ये करीब बड़ा पेड़ टाइप का हो जाता है, कम से कम भी 20-22 फुट तक ऊंचा हो जाता है पौधा। उसमें हज़ारों लाखों फूल हर दिन खिलते हैं, शाम के टाइम फूल खिलते हैं, पूरा जो इलाका है सुगंध में महक जाता है पूरा इलाका। तो ये आप हरसिंगार का पौधा ये भी बहुत अच्छा है। अगर आप गर्मी में उगाना चाहते हैं तो कोचिया झाऊ अगर तक नहीं उगाए तो कोचिया का झाऊ उगाइए। अगर कोचिया का झाऊ अभी बीज से नहीं उगाना चाहते तो नर्सरी में मिल जाता है, एक एक पौधा तीन तीन रुपये में बिकता है छोटा छोटा सीडलिंग। तो कोचिया के पौधा जो है आप लेके अभी बीज से उगा सकते हैं। तो इस तरह के जो है मैंने कुछ रिकमेंड किया आपको। अभी भी अगर आपने नहीं उगाए, कोई फरवरी मार्च में उगा लिया है, अगर कोई नहीं उगाए तो अभी मई जून में भी टाइम है कि ये जो पौधे आप उगाएंगे तो आपको भरपूर फ़ायदा मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। तो ये पौधे उगाइए और आप उगाने के बाद आप कहिए ये कैसे रिकमेंड है। एक बात मैं आपको बता दूं, जब गर्मी में पौधे उगाते हैं तो कीड़े मकोड़े का अटैक उसमें ज़्यादा होता है, इंसेक्ट का अटैक उसमें ज़्यादा होता है। तो एक ऑर्गेनिक आप ले आइए। अगर सब्जी उगाते हैं तो आप एक ऑर्गेनिक काका आता है, काका या फिर सुपर सोनाटा ऑर्गेनिक आता है, काका एक एम एल पर लीटर ज़रूर से हफ्ते में एक बार स्प्रे करें। और अगर फंगिसाइड का स्प्रे करना है तो ट्राइकोडर्मा विरिडे नाम का ऑर्गेनिक फंगिसाइड आता है या फिर थंडर नाम का ऑर्गेनिक फंगिसाइड आता है, वो आप हफ्ते में एक बार स्प्रे करेंगे तो इस तरह का जो है विशेष करके लौकी में, कद्दू में इस तरह के जो पौधे होते हैं उसमें क्या होता है, बहुत सारा पाउडरी मिल्ड्यू का बहुत सारा समस्याएं होती है और कुछ फ्रूट फ्लाई का भी बहुत सारा अटैक होता है। तो ये इंसेक्ट का और फंगस का दोनों को आपको बचा के रखना है तो आपको जो है भरपूर आपको सब्जियाँ मिलेगी, भरपूर फूल मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। गर्मी में थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है, हो सकता है तो सुबह और एक बार शाम को पानी दें और धूप से, कड़ी धूप से पौधे को बचाएं तो आपको भरपूर फायदा मिलेगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening is my passion Hindi version में नए हैं तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह के वीडियो मैं लाता रहता हूँ। आपको इस चैनल में आने के लिए, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।